साथियों नमस्कार एक बार फिर आपके बीश डाक्टर चितेयन कुमार फार्मासिस्ट नीमास्टर साथियों बहुत से विद्ध्यार्थी हमारे यूटूब चैनल के जरिए कुष्चन करते हैं डी फार्मा, बी फार्मा या मेडिसन से रिलेटेड या कैरियर से संबन दिए अगर आप कभी कोई काई साथियों कुष्चन है अगर आप मैं हमारे यूटूब चैनल इजी स्टेडी फार्मेसी पे कमेंट करेंगे कुष्चन करेंगे मैं उसका अंसर जरूर दिए साथियों सबसे पहले अपना इंट्रोडक्शन दोंगा मैसेल चितेयन कुमार मैं गौर्मेंट फार्मासिस्ट हूँ साथियों जो भी विद्धियार्थी डी फार्मा डिप्लोमा इंफार्मेसी और बी फार्मा बैचुलर इंफार्मेसी करके हास्पिटल की जो ट्रेनिंग करते हैं मैं उनका हास्पिटल का ट्रेनिंग मास्टर है साथियों बहुत से विद्धियार्थी कुष्चन करते हैं कि मेरे विद्यारтьी ने कुर्शेन कैया, जानना चाहता है कि सम्विदा और गौष्म्ट कैसे मिलती है jsूँ tis यह सब पहले मैं बताऊंगे की D-Pharma किया है और B Pharma कहां-कहां जाब लग सकती है D Pharma क्यों कहां-कहां B Pharma की जाब लग सकती है साथियों D Pharma जो है Diploma in Pharmacy यो वो Clinical मेम है और B Pharma वो Engineering मेम है तो कहने का मतलब है कि जो State के जो Hospital होती है चिकित्सा स्वास सेवाएं होती है जिनके अंदर District Hospital आते हैं CSC आती है, PSC आती है, Additional CSC आती है, Additional PSC आती है साथियों कहने का मतलब है कि संयुक्च के साले आते हैं, महिला जीला अस्पताल आता है जो भी Government Pharmacist है या Railway के Pharmacist है या Army के Pharmacist है या जो है कहते हैं NTPC है या IFCO है किसी तरह का Government Hospital है जो Hospital के अंदर दवा कर रखा और दवा कर Distribution और दवा की दोज तक ही बताने का काम मरीज का है वो Pharmacist का है वो D-Pharma है क्योंकि D-Pharma clinical में मैप है जिसमें हम injection भी लगा सकते हैं, emergency duty कर सकते हैं साथिसाथ क्या है उसमें दवा कर रख रखा और दवा का वित्रण दवा जो है मरीज को देना और मरीज को डोल बताने का काम हमारा है क्योंकि यह clinical में है जिसमें हम dressing भी कर सकते हैं B-Pharma जो साथियों है वो engineering मैप है उसमें किया है आप production में जा सकते हैं और उसमें किया है कि drug inspector DI की जो vacancy आती है उसमें आप entrance exam देके drug inspector बन सकते हैं government का जो है बहुत कम आपसाना या फिर केंदर की ESI hospital होते हैं उसमें D-Pharma D-Pharma दोनों को इलाओ कर दिया है बहुत ज़्यादा association की लडाई के बाद दोनों को इलाओ कर दिया है साथियों और उसमें entrance exam जो पास करता है उसकी job लगती है otherwise जो hospital के अंदर pharmacist होते हैं वो D-Pharma ही लगते हैं अब साथियों इन्होंने D-Pharma किया है इन्होंने बहुत अच्छा किया है 2-year का course है, Diploma in Pharmacy and 3-month जो है hospital की training होती है 500 hours अब साथियों क्या होता है कि जैसे NHM और NRHM के जो project है उसमें जो है एक गैर सरकारी संस्ता है जो government के अधीन है उसमें क्या होता है कि एक fixed salary होती है इसको हम संविधा कह सकते हैं जैसा कि विद्यार्थी ने पूछा है उसमें vacancy निकलती है उसमें आप farm भरेंगे उसमें entrance exam होगा और आपकी जो है नुक्ती हो जाएगी और फिर autonomous body होती है जैसे medical college होते हैं एम्स होते हैं यह PGI होते हैं और इस्टेट के अंदर जो medical college होते हैं जैसे लखनाव में रामनों लोहिया है इसमें जो साथ ही हो फार्मासिस्ट क्या होता है कि दो तरह से रखते हैं एक तो permanent रखते हैं और कहीं पर ज्यादा मतलब medicine का distribution या ज्यादा काम होता है तो वो संविदा पर भी रख लेते हैं अब medical legal duty संपादी करने पड़ती हैं तो क्या होता है कि साथियों बहुत तरह की vacancy निकलती रहती हैं सभी जगह से निकलती रहती है नहम नहरेचम के प्रोजेक्ट हैं इसके लिए आपको साथियों क्या होगा निउज पेपर रिगुलर देखते रहना होगा और क्या होगा कि रोजगार आप इंटरनेट पे जो है अपने मुबाइल पे जो है गुगल में सर्च करेंगे उसमें लिखेंगे कि गॉवर्मेंट फार्माशिव जिस स्टेट के रह और कि मैं थे अपरोज ड़नेट को सु当 एंटर्ह करेंगे और कि एकस्प्रेमि benefited नाय। पर इसमें भी जाब लगती है सातियों, आरमी में जुखती है सातियों, आरमी में क्या होता है जो भी candidate, Diploma in Pharmacy है, और उसका क्या होता है, उसके बाद क्या होता है, फिजीकल पास करता है, उसकी भरती होती है और उन्हों को हास्पिटल में, जिसे आरमी Medical Court, हास्पिटल में ज सब्सक्राइब करेंगे और उसमें क्या होता है कि टाइम टॉ टाइम जो है बताते रहते हैं कहीं पर वैकेंसी आती है जैसे कि अभी अधर स्टेट में जो है पंजाब में जो है आर्मी में वैकेंसी है जिसमें कोई दिश्टिक हैं जबकि उनकी नागरिक्ता वही की होनी चाहिए डी फार्मा होना चाहिए और वहां पर क्या होगा कि फार्मासिस्ट की जाव होगी लेकिन दो इस्टार राइंक आपको मिलेगी चाहिए जो होगा रेश्टेट अपसर की पोस्ट होगी और दवा ही बाटनी है ऐसे करके हम समय समय पर बताते रहते हैं तो साथियों आप उनसे जुड़ेंगे किसी तरह की क्वेरी है अप हमें जरूर कमेंट करिए और अधिक जानकारी के लिए हमारा फेस्बुक पेज भ सकते हैं तो इस इक साथ विराम देंगे साथियों नमस्कार